जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी की 10वीं पास भर्ती के बारे में, जिसका बहुत सारे लोग इंतजार करते रहते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं लेकर के आ चुका हूँ आप सभी के लिए इंडियन आर्मी की 10वीं पास की भर्ती। जी हाँ दोस्तों, अगर आप 10वीं पास है तो यहाँ पर कुछ परसेंटेज क्राइटेरिया को आपको फुलफिल करना होगा। आप इसके लिए एलिजिबल होंगे तो आप अप्लाई कर पाएंगे। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको अपने राज्य, अपने जिले की भर्ती जो है सबसे पहले मिल सके। इसके अलावा घंटी को जरूर से दबाएं, सब्सक्राइब के बगल में घंटी भी बनी हुई है ताकि आपको वीडियो सबसे पहले मिल पाए। यहाँ पे दोस्तों जो भर्ती निकल के आती है 10वीं पास में इंडियन आर्मी में, वो दो भर्ती निकल के आती है। यहाँ पे दो भर्ती निकल के आ चुकी है। इसका ऑनलाइन फॉर्म भरना भी शुरू है। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दिया हुआ है नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का और फॉर्म को अप्लाई करने का भी लिंक डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में मिल जाएगा। यहाँ पे 10वीं पास के लिए दोस्तों जो भर्ती आती है वो जनरल ड्यूटी की आती है। पहली जो सोल्जर जनरल की ड्यूटी की भर्ती होती है। लेकिन इसके अलावा अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं सोल्जर ट्रेडमैन को, तो यहाँ पे सोल्जर ट्रेडमैन की जो भर्ती है वो भी होती है 10वीं पास के तौर पर। लेकिन दोस्तों हम बात करते हैं दोनों पोस्ट के बारे में, क्या-क्या दोनों में डिफरेंस है, क्या-क्या चीज़ें इसमें जो है आपको अलग-अलग होगा, क्या बेनिफिट मिलेगा किसमें अप्लाई करने से। तो यहाँ पे हम सैलरी की बात कर लेंगे, आपको यहाँ पे हम और भी चीज़ बता देंगे क्या-क्या अलग हो जाता है इसमें जॉब में। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कह सकते हैं जो एज रखा गया है जनरल ड्यूटी का वो सेवनटीन एंड हाफ ईयर से लेकर ट्वेंटी वन ईयर्स यानी कि साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल है। लेकिन इसी तौर पर हम बात करते हैं यहाँ पे सोल्जर ट्रेडमैन की, तो इसका जो एज है वो साढ़े सत्रह से लेकर तेईस साल के बीच में रखा गया है। दोनों का डेट ऑफ बर्थ अलग अलग है, आप इसे चेक कर सकते हैं। लेकिन बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों हाइट, वेट और चेस्ट की, तो यहाँ पे दोस्तों 166 सेंटीमीटर यहाँ पे जीडी का है। इसके अलावा ट्रेडमैन का भी सेम है, 50 केजी यहाँ पे आपका जीडी का वहाँ पे वेट जो है रखा गया है, 77 नॉर्मल चेस्ट है। ये तीनों चीज़ जो है बिल्कुल सेम है, हाइट, वेट, चेस्ट यहाँ पर इंडियन आर्मी जीडी और इसके अलावा ट्रेडमैन में। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन में सिर्फ एक चेंजेस यहाँ पे देखने को मिलता है। जैसा कि जनरल ड्यूटी की मैं बात करूँ तो इसमें बोला गया है कि आपका 10वीं पास होना जरूरी है, सभी सब्जेक्ट में 33% नंबर होना चाहिए। इसके अलावा कम से कम आपका जो टेंथ में 45% टोटल यानी कि कम से कम सेकंड डिवीजन आपका आया हुआ होना चाहिए टेंथ के मार्कशीट में। लेकिन वहीं यहाँ पर अगर आप अप्लाई करते हैं यहाँ पर ट्रेडमैन के तौर पर, तो ट्रेडमैन में दोस्तों आपको सिंपल 10 पास बोला गया है, चाहे आप थर्ड डिवीजन हो, फर्स्ट डिवीजन हो या फिर कह सकते हैं सेकंड डिवीजन, कोई मतलब नहीं है इससे। लेकिन यहाँ पर आपको हर एक सब्जेक्ट में 33% नंबर चाहिए ही होगा। तो ये आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल जाता है कि यहाँ पे आपको 45% कंपलसरी नहीं है ट्रेडमैन के तौर पर। जीडी में आपको दो तरह की ड्यूटी ड्यूटी मिल सकती है। एक होती है ग्राउंड ड्यूटी, जिसमें आप बंदूकें वगैरह लेकर के, जैसे पेट्रोलिंग हो गया फिर बॉर्डर वगैरह के जो ड्यूटी है ये इसमें मिल जाती है। साथ में आपको सपोर्टिंग सिस्टम में भी मिल जाता है। लेकिन ट्रेडमैन में ऐसा नहीं है। ट्रेडमैन में आपको कोई वो ड्यूटी नहीं मिलेगी कि आपको गन वगैरह लेकर के बॉर्डर पर खड़े रहना है, तो वो ग्राउंड वाला ज़्यादा काम आपको नहीं मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ड्रेसर का काम मिलेगा, सेफ बन जाएंगे आप, यहाँ पर वा, वाटर वाशरमैन बन सकते हैं, धोबी बन सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें आपको ट्रेड के तौर पर मिलती है।
दोनों की सैलरी जो होती है वो बिल्कुल सेम होती है। ऑन ड्यूटी अगर आप जाएंगे, पहला ज्वाइनिंग जब कर लेंगे तो आपको आपके हाथ में तीस हज़ार से रुपये से लेकर के बत्तीस या चौंतीस हज़ार रुपये तक पर मंथ सैलरी मिल जाता है शुरुआत में। दोस्तों यहाँ पर जो भर्ती है इसमें सोलह सौ मीटर की रनिंग होगी। इसके अलावा यहाँ पे nine feet ditch, zig zag balance और यहाँ पे बीम्स पुलअप्स भी कराया जाएगा, जो कि नॉर्मल चीज़ें हैं क्योंकि नॉर्मल नोटिफिकेशन आया हुआ है। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन नीचे लिखी हुई है, आप इसे पढ़ सकते हैं, जैसे डॉक्यूमेंट वगैरह से रिलेटेड। लेकिन मैं यहाँ पर डायरेक्टली बात कर लेता हूँ ये भर्ती कहाँ की है, कौन कौन से लोग जा सकते हैं, क्योंकि ये भर्ती हर एक राज्य में अलग अलग टाइम पर निकलते रहती है। फिलहाल ये जो भर्ती है वो कर्नाटका के बेंगलुरु में आई हुई है, बेंगलुरु के लोगों के लिए, जिसमें आप जो मेल कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। लड़कियों की भर्ती अलग से आई हुई है जनरल ड्यूटी की, तो आप उसे देख सकते हैं, उसका वीडियो हमने बनाया हुआ है। बात करते हैं इसका फॉर्म जो है वो चौबीस जुलाई से भरना शुरू हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट है वो छः अगस्त, यानी कि छः अगस्त, छः सितंबर तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों इसमें जो है रैली का जो डेट है वो नहीं दिया गया है। रैली जो है कभी भी कराई जा सकती है उन्नीस सितंबर से इकतीस मार्च दो हज़ार बीस के दो हज़ार इक्कीस के बीच में, यानी कि इस साल से लेकर के अगले साल मार्च तक में कभी भी भर्ती हो जाएगी। कोरोना वायरस के कारण फिक्स डेट नहीं दिया गया है, लेकिन याद रहे कि इसका फॉर्म आपको छः सितंबर से पहले भर लेना होगा ताकि आपसे ये भर्ती छूटे नहीं। जो लोग एलिजिबल है वही लोग इसमें जा सकते हैं और वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। इसी टाइप के अपने राज्य अपने जिले से रिलेटेड कोई भी भर्ती की जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को Subscribe Kare. उसके बगल वाली छोटी सी घंटी है उसे जरूर दबाएं, तभी आपको सारी वीडियोस मिल पाएगी टाइम टू टाइम। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।